डॉक्टर बाबासाहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार विद्यार्खिमित्रो डॉक्टर बाबासाहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटीना चेतन्य स्टुडियो मा आप शोवनूहू 12 दिक स्वागत करula छू आजे मीत्रोँ आपने प्रत्याएन ना विवित कोश्चलियो विशेवाद करी शू जेमां आपने आपना देशना युवानो ए आपना देशनु बविश्य estu जो तेवं मा प्रतियान कौष्षेल्य होई तो तेमना माटए संदेशा व्यावारना क्षेत्रमा सारी एवी तको रहली शे, सारी बोल्वानी कुषलता तमा मानोग क्रिया प्रती क्रियावों नी चावी शे, अहीं आपने लेखनकौष्रिल्य बोल्वानी छटा वगेरे दाने गम्तो होई छे दरेक मानवी नेत्रूत्व करवा माटे बोलता होई छे ओप्छारिक बोलवानी कलाओ आपने आगल कहिऊ तेम बोलवू एक कलाचे जेने आपने क्रममा अवाज बनवानी प्रक्रिया तरीके ओलखिये छे संचार लोकोंने तेमनी आसपासना विश्वने समझवामा अने परियावरणने अनुकूलन करवामा मदद करेशे संदेशा विवार मानवनों सोथी वदू विक्षित छे ते मानव जातनों महिमा छे अपूर्ती वादचित निश्व्यता तरफ दोरी जाए छे संचार जारे प्रेशक चेनल द्वारा संदेश मोकले छे रिशीवर ज्यारे प्राप्त करता संदेशनों अर्थ गटन करे अने समझे छे त्यार बाद आ संचार पूर्ण थाए छे संचार पूर्ण थाया बाद संदेश मोकलनार अने प्राप्त करनार बन्ने पासे समझन अने समान मानसिक स्तर होई छे जे बन्नेनी आपसी अंडरस्टेनिंग विक्षावामा मदद गरे छे तमाम संचार व्यक्ति ओनी वच्छे नी क्रिया प्रती क्रियावव उपर आधारित होई छे संचार ना निम्न गटको संचार माटे महत्वपूर्ण काम करता होई छे बे के तेथी वदू व्यक्ति ओनी हाजरी के जे एक विजा साथेद चोकस सम्बंद धरावता होई छे सामान्य भाषा संचार नो माध्यम योग्य कोडिंग जेना द्वारा माहिती मोकलवामा आवती होई छे माहितीनु योग्य डिकोडिंग अथ्वारी सीवर माहितीनु डिकोडिंग अटले के प्रेशक द्वारा जे संदेश पोताना प्राप्त करता होने के संदेश जिलनार सुधी जे मोकलवामा आवती होई छे तेनु प्राप्त करनार व्यक्ति पोतानु लक्षे जुत बराबर अर्थ घटन करी शक्यों छे के नहीं त्यार बाद मित्रो संचार ना उद्देश्यों आपने जोई ये तो एक तो छे माहितीनों प्रचार करोओ एटले के एक माहितीने एक व्यक्ति थी लएने अनेक लोको सुधी लए जवी त्यार बाद परिवर्तनों ने प्रोचाहन आपू आपने मित्रों गणी वक्त जोई ये शिये के गणा बजा प्रकारना समुह माध्यमों परिवर्तन ने प्रोचाहन आपवानु कारिया करी रहिया से त्यार बाद योग्य वलननी सुविधा माटे लोकों ने प्रोच्छा हीत करवा दाखला तरीके मार्केट मां के समाज मां कोई सारू परिवतन आवी उसे अथवा तेमने लोकों अस्विकार करी रहा से त्यारे लोकों माद तेमना प्रतिय एक सारू एवो वातावरन निर्मान करवू और लोकों ने ते तरफ प्रेडित अथवा प्रोच्छाहीत करवानू काम समुह माध्यमोनू होई छे त्यार बाद सुचना आपवी समुह प्रत्याईन द्वारा कोईपन प्रकारनों मेसेज आपवा मावेशो तो ते एक प्रकारनी सुचना के माही ती छे ते लोको सुधी कोही पन संजोगमा पहुंचे से लोको तेने डिकोड करे के ना करे पन जे कही पन माहिती होई से ते लोको सुधी के लोको समक्ष जरूर पहुंचती होई से त्यार बाद से प्रत्यायननूल महत्वपूर्ण कारिय लोकोंने शिक्षित करवा हवे प्रत्यायन छे के जे प्रेशक से ते शिक्षक न थी डाइरेक्ली ओप्चारिक रीते पन ते सोथी वधुल लोकों ने शिक्षित करवानों काम करेशे आपने दाखला तरीकी कोवीड महा मारी मा जोई ए तो मोटा भागना समुह माध्यमों द्वारा के कोवीड ची बचवा माटे किवा किवा प्रकार नी तके दारी राक्वी तो आजे लोको ने तकेदारी ना पगला रूपे जेकाई पन माहिती प्रसारित करवा मा आउती हाती तेना द्वारा लोको शू शीख्या तो तेना द्वारा लोको हाथ वारमवार सेनिटाइज करता शीख्या हाथ दोता शीख्या सोशियल डिस्टेंस न राखता शीक्या अने कोवीड थया दर में कोवीड थया पछी केवा केवा पगलावो लेवा ने केवी दवावो लेवी अथवा केवी रिते तेमनी सारवार करावी आ तमाम घटना वोनु शीक्षन लोकोंने समुह माध्यमो द्वारा मली वहतु पछी खोटी माहिती अथ वह अफ्पावो कोवीड न रोकवा, दाखलात लिस्टें के आपने मउक, कोवीड न व्युति दायर! थाई यख़ माद लोकोनी लागनी उन्य व्यक्त करवी समूह मीडिया माद लगबग मोटा भागना लोकों नी लागनी वो प्रगट थती होई से, कारण के लोकों सामे जे कहीं पन समस्यावों से ते समस्यावों ने वाचा आपवनु काम समुह माध्यमों करी रहिया से, समाज नी जेते कहीं पन समस्या से, के प्रश्णों से तेनी सामे अंगुली निर देश करवानू काम तमाम प्रकारना समुहमाध्यों मों सारी रीते करी रहिया से त्यार बाद सामाजी क्रिया अने प्रती क्रियाओं मां जोडावा माटे अथवा वाटा घाटो तेम ज्तकरार उकेलवा माटे समुहमाध्यों मोंनू महत्वपूर्ण काम हो छे अने निर्णे लेवा माटे त्यार बाद कॉम्यूनिकेशन ना तत्व जेमा कॉम्यूनिक प्रत्या इननू पहलू तत्व छे प्रत्या एक एटले के माहिती मोकलनार अवे माहिती मोकलनार व्यक्ती कोन से समुह माध्यमों मा दाखला तरी के टेलिविजन के रेडियो होई छे तो तेमा रेडियो मा रेडियो जोकी और टेलिविजन मा न्यूज एंकर के फिल्म होई तो एक करता अनेक पात्रो प्रत्या एक तरीके प्रत्या एक नी भूमिका मा हो इछे त्यार बाद से एनकोडिंग एटले मित्रो के प्रत्या एक जे कई पन संदेश को ताना लक्ष जुथ सुधी एवाचको दर्शयको के श्रोतावो सुधी पोँचाडवा मांगे से तो ते मेसेज ने जे ते माध्यमने अनुरूब एनकोड करवा दाखला तरी के विद प्रकार ने साउंड इफेक्ट आपवी पडशे तेमा बजर मुकवा पडशे तो ते संदेश नूँ एनकोडिंग थयू एम कही शकाए त्यार बाद से मेसेज हवे कोईपण प्रकार नूँ प्रत्याइन आपने करिये शी तो तेमाँ सौथी महत्वपूर्ण बाबत मेसेज चे कै आपने केवा प्रकार नो मेसेज लोकोने आपवा वांगी चे और ते मेसेज न श्त्रोत ग्या धीव आपनेस मेसेज मिलो चे ते पने एक महत्वानी बाबल छे त्यार बाद छे चैनल इटले के माध्यम हावे तमे ए जूत प्रत्याइन सिवाई ना कोईपन प्रका मास लेवल उपर प्रत्याइन करवा मांगो सो के मास लेवल उपर एकले के समुह मोटा समुह ने पोता नो मेसेज आपवा मांगो छो तो तमें रूबरू एफ मेसेज आपी शक्ता न थी एकला माटे तमारे कोई चोकस चैनल के माध्यमनी पसंदगी करवी अनिवार्य हो इसे दाखला तरीके तमें तमारा निरक्षर लक्ष सुधी पोता नो मेसेज के संदेश पहुंचाडवा मांगो छो तो तमारे रेडियो अथवा टेलिविजन ना माध्यमनी पसंदगी करवी पूर्वशरत बनी रहे से त्यार बाद से रिसीवर एटले के मेसेज प्राप्त करनार हो अवे अपनी समक्स प्रत्यायक से मेसेज डिकोड एनकोड थाईगियों से चैनल से मेसेज से पन मेसेज ने जिलनार एटले के प्राप्त करनार रिसीवर नथी तो तेवा मेसेज नी कोई ज मुल्य रहतू नथ एटले प्रत्याइन नी प्रक्रिया मां जेटलू महत्व प्रत्याइक नूँ छे तेटलू ज महत्व रिसीवर नू एटले के प्राप्त करनार संदेश जिलनार नू होई छे त्यार बाद से डी कोडिंग डी कोडिंग एटले मित्रो के जे कही पन मैसेज प्रत्याइक द्वारा एनकोड करीने मोकल वाम आईवो छे ते प्रत्याइन मां लोको समक्स जे मैसेज पहुच जे ते मैसेज क्या स्वरू पे पहुच जे लोको तेमनू अर्थ गटन करी शक्या छे के नहीं ते बाबत पन अहीं सारी एवी असर जन्मा वेशे अन्य लोको सारी रिते जे मैसेज नू डिकोड ना करी शक्या तेनू अर्थ गटन ना करी शक्या तो लोको समक्स मैसेज नी समझन उभी थती न थी क्या जन्मा तेनू निर्मान नू कारिया थतु न थी त्यार बाद इसे प्रति सारी रिते करी शक्यों होई अने पोतानी समझान विक्सित करी शक्यों होई त्यार रिते प्रति पुष्टी आपतो होई छे त्यार बाद से मित्रो अनोपचारिक प्रत्याइन कोश्चल्या हवे मित्रो अनोबचारीक प्रत्याइन कोश्रल्य ए सामान्य रिते दरेक मानसमा होई से ते शिक्षित होए तोपन होई से अन्य अशिक्षित होए तोपन ते नामा अनोबचारीक प्रत्याइन कोश्रल्य होई से ते जन्मजात से M क्या पन आपने कही सके से कारण कि अनोपचारिक आपने यहीं जे वाद करीशी अनोपचारिक प्रत्याइन कोश्च लेनी तो आपने सारी रिते हैं तेमना विशे समझी शकीशू प्रत्याइन कोश्च लेयों मा अनोपचारिक बोलवू के वादचीत करवी ए पन एक मुलबूत रितेतो भाशन अच्छे आपने आपना मित्रो अथ्वा परिवारना सभ्यों साथे जे कई पन वादचीत करिये छिए ते अनोपचारिक प्रत्याइन छे दाखला तरी के आपने कोई क्लासरूम मा बेठा छी अन्हें आपना टीचर्स क्लास लेवां माते हजो आव्या ना थी अन्हें आपने आपना मित्रो साथे जे कई पन वार्ता करिये वादचीत करिये के गोशिप करिये तो ते ए एक प्रकारनों अनोपचारिक और आयोजीत प्रत्याइन छे अनोपचारिक प्रत्याइन बिजिये क्यां-क्यां थतु होई शे अनोपचारिक प्रत्याइन जेसे ते कुटमना सब्यो साथे थतु होई शे कारण के आपने आपने कुटमना सब्यो समक्ष आपनी कोई पन विचार के भाव के लागनीने व्यक्त करिये शे तो तेना माटे कोई पूर्व आयोजन मोस्ट अफली नथी होता एतले ए पण अनोपचारिक प्रत्याइननी अंतरगत आउशे अनोपचारिक बोल चाल मां स्थानिक भाषानों अप्योग थतो होईशे दाखला तरीके आपने कोई उदारन तरीके जोईए तो गुजरात ना कोई ग्रामिन प थतो होईशे त्यार बाद छे समान वह जुतना लोको सहपाठी ओ रूम साथी ओ वच्चे- बीन सत्तावार चैनल द्वारा संचार थतो होईशे हवे जिए अनोब्चारिक प्रत्याइन जे लोको वच्चे थतु ओशे, ते माँ चेनल नी के माध्यम नी जरूरी यात रहती न थी, ते सामान्य रिते माध्यम विहोनों पर संभवी शक्तु होई छे अनोबचारिक प्रत्याइन ना मार्गो तमाम प्रकार नी माही थी के ज़े वर्तमान स्थिती मा ओपचारिक चैनल वहार्थी पसार करवामा आवे छे अथवा शेर करवामा आवे छे अनोबचारिक प्रत्याइन करवा माटे कोई पन प्रकार नी चैनल नी जरूर नथी वोती कारण के ते तमाम प्रकार ना मेसेज पोई निश्चिंत माध्यम सिवाई ट्रसारित करवामा आवतावो छे आ प्रकार नी चेनल ने अनोब चारी नेटवर्ट तरीके पन ओलकवा मा आवे छे, आ प्रकार ना प्रत्याइन द्राक्ष वाईन अथवा अफवा मील पन कही शकाए आवे द्राक्ष वेल नी आपने मुख्य त्रण लाक्ष ननिक तावो जोई ए तो आपने सामान्य रेते द्राक्ष नी वेल एटले के आपने जे अंगुर खाईये छी ए तेनी वेल आपने जोई वोई तो तेनी लाक्ष निक तावो मा एक के तेनो कोई चोक्कस मालखु नथी होतु ते वांकी चुकी होई शे ते गमेत्यां थी आवे शे गमेत्यां जै शेके शे एटले के ते मेनेजमेंट द्वारा नियंत्रीत नथी तेने कोई मेनेज करी शकतू नथी ते कोईना नियंत्र संचार से कोईना नियन्त्रणमा बार्चसंदेशह व्याहार्य करता तिमदी विश्वस नहिंयतला लोको वध होतो अथा दाखला तरीके आपने एक कहवग कईवत से आपने बालपनमा एक रमप रमत रमत आता कि आपना मित्र ने मेसेज पास करें सर्कल मान आपनो त्यम प्र emitismत", त्यमने बीजा मित्र ने मेसेज पास करें पहुंचता मेसेज मा केटलाई प्रकार ना परिवर्त नो आउत आवोईशे पन तेम छताई जे व्यक्ति मेसेज पास करेशे ते आगल ना व्यक्ति द्वारा जे मेसेज मोकलवाम आएवोशे तेम नावपर संपुर्ण विश्वस धरावेशे अन्न मेसेज आगल पास करेश आवोँ जेरे उपचारीक रिते प्रत्याइन करवाम आवेशे तेरे नठी बंदो कारण के टेलिविजन द्वारा के कोईपन चैनल के न्यूजबेपर द्वारा कोईपन चोकस गटनाना संदर्भमा संदेश मोकलवाम आवेशे तो तेरे लोको तेमनी सामे प्रश्ण उभ करता होईशे खारं के टेमनी विश्वस नियेता उपर शोथी वधु प्रश्णों ठता होईशे तेनो उप्योग मोटा भागे तेनी अंदर रहिला लोकोना श्वँ हीत माटे थता होईशे अवेजे अनोबचारीक प्रत्याइन से तेनो उप्योग लोको पोताना माटे करता होई से आ अनोबचारीक मार्गोस सामानी रीते मोखिक होवा थी माहिती ने जड़पती प्रसारीत करे छे जेम जे माहिती पसार थाई से तेम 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 ते विक्रूत औन अजचोकस बनती जाई से अपने जे मित्रों अगल उदहरन जो यूक एक राउंड मां मेसे जता-जता, अथ्वाद जे मुल व्यक्ति ये मेसेज बनाये वो छे, त्या व्यक्ति सुधी मेसेज पहुंचे, त्या सुधी माते विक्रूत अने अर्चोकर्स बनी गये होचे, दाखला तरीके आपना महापुरुश्ड द्वारा कहवायल वाक्यों, अथ्वा कह त्यमना द् खायल महान्तम पुस्तकों ने आजे लोको द्वारा जे लोको सुधी माहिती पुश्टवा मावेशे तेनी साथे तेमना तथियों साथे तोड मरोड करीने लोको सुधी पुश्टवा मावेशे तो आप्रकार ना जे अनोपचारिक प्रत्याइन द्वारा जे माहिती पुस्त किथ डेवी से अनोपचारिक प्रत्याहिन ने आरिते ओल्खी काडियू से जेमा ते वो संचार नेटवर्क पेटर्न चोक्कस नथी वोती तेमना मते अनोपचारिक प्रत्याहिन ना मालखा साथे सह अस्तित्व धरावतु होई छे हवे जे अनोपचारिक प्रत्याहिन ना मालखु छे ते अनोपचारिक प्रत्याहिन ने समान भागमा चालतू होई से दाखला तरीके आजे कोई न्यूजब्य परद्वारा कोई माहिती प्रकाशित करवा मावे से तो ते माहितीनू वांचन कोई एक व्यक्ति करे से तेज व् अन्य लोको सुधी अलग-गलग स्वरूपे पहुचाड़े से एटले और अणोबचारिक प्रत्याइन और अन्य अनुबचारिक प्रत्याइन मालखु बनने एक साथे अस्तित्व धरावता होई शे अवे अपने मित्रो गणिवार कोमी हुललड के धार्मीक साम्प्रदाइक दंगाँ जारे थाय से त्यारे आप्रकारणूजे अनोबचारिक प्रत्याइन वोई से ते गणिवार विंद्वन्चक अने नकारात्मक परिणामों लावी शके से त्यार बाद से मीत्रो ओपचारीक संचार ओपचारीक संचारे संचार नो सारो स्त्रोत से कारान के आ संचार मां मरियादावो गेराजर होई से आ संचार मालखामा व्यक्ति लक्षी माहिती होई से अहीं व्यक्तिगत धेई अने संगठानात्मक लक्षो एक रूप थाई शकेशे अवे जे ओपचारीक प्रत्याइन होई छे ते कोई संगठनना लक्षो ने निर्धारित समय मा के टाइम लाइन मा पूरा करवा माटे करवा मा आवतु होई छे अवे अहीं जे बे सिस्टम वच्चे सु संगठता संचार परिणाम पर असर करतु होई छे अवे ओपचारीक संचार माटे खणा बधा प्रत्याइन होई छे तेमा एक छे लखवू अने सांबलवू सतत अभ्यास द्वारा मानस पोतानी लेखन कळा प्राप्त करी शके छे अने सुधारी शके छे दाकला तरी के कोई व्यक्ति एवू इच्छतो होई छे के मुँको भविशेमा सारो लेखक बनू के सारो कोलमिस्ट बनू के फीचर लेखक बनू के पत्रगार बनू के अन्य क कोई पन फिल्ड मा मारी लेखन शेली जेशे एने मुँद धारदार बनाओ तो त्यार कोई पन व्यक्ति पोतानाल जिंदिगी मा जारे पन लखान नी शिरुवात करेशे त्यारे तेनी लखान शेली एटली धारदार नाथी ओती पण केहवत छे ने शिक्षण नों वो दूर थाई छे अने पोतानी शेली धारदार बनाओ छे त्यार बाद व्यावसाइक संचार मा लेखन नों खुबज महत्वर हेल वोई छे व्यावसाइक संचार इटलेर के मित्रो टेली विजन न्यूजबेपर जेते वस्तूक रेडियो माटे अपने स्क्रिप्ट लख तो आप्रकारना तमाम लेखन नों खुबज महत्वर हेल वोई छे आप्रकारना लेखनोंने लेख्या पछी तेमने लोको समक्ष सिधी रिते रजुवात करता पहला तेने संपादित पन करवा मा आउतु वोई छे दरेक लेखित दस्तावेज मा बंदारन डिजाइन अने बाशा वोई छे के जे ने रिसीवर समझवा माटे सक्षम से तेथी लेखन नी तैयारी प्रस्तुती उत्पादन वित्रण अने अंतिम उत्पादननों मुल्यांकन जो इच्छित असर प्राप्त करवी वोई तो ते खुबज महत्वपूर्ण धरावती बाबतो छे लेखि पाण दस्तावेज तैयार करियेशे तो तेमनों चोकस निष्चिन्त हेतू होई छे ते हेतू मुझब जो आपड़े लखान करिये तो आपनू जे लखान स्कील छे ते चोकस उभरी आवती होई छे त्यार बाद लख्ष जूथनी ओलक करवी जोई आपने हवे अशिक्षित लोकों माते लखान तैया लखी रही आछी तो जे आपना लखान में जे भाशावोई छे ते सामानिय औने सरल भाशावोई जोई जे थी करिये आपना लख्ष जूथने समझवामा तकलीफ न पड़े त्यार बाद छे प्रती पूष्टी जो आप कोनी लेखन नने समझी शेक्यों से तो जे ते पोताना विचार प्रतिये इतले के प्रतिया एकना विचार प्रतिये के लेखन प्रतिये पोताना प्रती पुष्टी के प्रतिसाद आपी शेके छे त्यार बाद व्याकरण में भूलो औने टाइपिंग भूलो ने लखान मा दूर करवी जोईए त्यार बाद प्रेक्ष्यो कोने ओलक अने कोना माटे संदेश लखवा मायवेऊशे और मोकलवा मायवेऊशे करवी जोईए तेने वाचकना सिक्षण ना स्तर व्यवसाइ स्तर नी खाते ही करवी जोईए संचार जे विशय साथे व्यवार करे से तेनु गनान संचार में योग्यों फॉर्मेट मां गोठवो जोईए संचार मां संचारक अने प्राप्त करता बनने वच्चे परिश्चाई होवो जोईए संचार करती वक्ते सामान्य बुलो टालवानी जे वीके सोब्रथम जे पाण विशय उपर तमें प्रत्याइन करवा मांगो सो के मेसेज आपवा मांगो सो ते विशय नी प्रिप्रेशन करवी जोईए तैयारी करवी जोईए तेनो ड्राप्त बननावो जोई अने प्रत्या दन्नो भाग जेजे ओई छे ते सोथी महत्वपून भाग ओई छे पत्र लेखन मा कोई पन प्रकार नू लखान कोने संबोधिने लखवा मा आयू छे तेनी आपनने खबर ओवी जोई है दाखला तरीके आपने आपना समोवडिया मीत्र ने पत्र लखता वोई है तो आपने प्रिय मीत्र लख्ये छे अथवा वाहला मीत्र लख्ये छे पन आपना थी उच्छ पद धरावता लोकों ने ज्यारे आपने पत्र लख्ये छे तो प्रतिश्री आधरनी सर अथवा माननी स साहे बिस्री एप्रकारना संबोधनों आपने उप्योग करता हो ये संबोधन हमेशा मानवाचक हो जो ये संबोधन करती वक्ते प्राप्त करना नी उमर पद वगेरे नू ज्यान राखवू जो ये पत्रनों मुख्य बाग हमेशा रिसीवर पर केंदरीत हो जो ये हमेशा पत्रनों अंत आभार अथ्वा साधर साथे करवो जो ये पत्र हमेशा वातचितनी शेलीमाज लखो जो ये वाचकोने विरामनी जरूर होवा थी फकड़ा टुंका अने वांकिय टुका अने सरल राखवा जोईए। लेखीत संदेशाव्यवहार नो पर कथम ड्राफ्ट समाप्त करिया पछी बदा अनी चनिय शब्दोंने दूर करवा माटे तेमा फेरफार करवो जोईए। अभी व्यक्तिनों समग्र कार्यकाल अने शेली निहचित राखवा जोईए सांबलवानी प्रक्रिया अथले के श्रवन प्रक्रिया। श्रवन प्रक्रिया जे छे ते एक गतिशिल प्रती क्रियानी प्रक्रिया छे जेमा वक्ता अने श्रोता बन्नेनों समावेश थाई छे अवे श्रवन करती वक्त ते वक्ता नावोई अथवाके श्रोता नावोई तो आ प्रक्रिया संभवती न थे आ एक एवी प्रवुर्ती छे जे तेनी साथे अनेक तब्बकावो धरावेशे स्टेज एक जमा ओरियंटेशन अहीं स्रोता ट्यून करेशे अथवा स्पीकर उपर ध्यान केंद्रेट करेशे बिजू से अहीं अमोक पासावनी पसंद गीनों समावेश्थाईशे जेवाके संदेशना क्या भागने जालवी राखवानोंचे क्या भागनों संग्रह करवानी जरूर नथी त्रीजू से नोंधनी सांबलवाना आ तब्बकामा संदेश स्रोता सुसी बद्ध ग्रहन करेशे सांबलवान निशरणी नी संकल्पना निशरणी ना विवित पगत्या आपने जोईशु अहीं पेलू के श्रोतावनी हाजरी एटले के अहीं उपस्थिती और ने एका ग्रतना स्तर्नो संदर्ब आपे से तमें कोईपन प्रोग्राम के कारिक्रम मा जाव तो त्यां तमारी मानसीक हाजरी एटले के उपस्थिती होवी पेहली शरत से सारा स्रवन माटे कारण के तमारी मानसीक हाजरी नी हो और तमें कोईपन प्रकारना विक्षे पावे थाग लागे के कंटाला ना कारणे पन सारू स्रवान थतू नथी ओतू अने प्रत्या यन योग्य मात्रामा नथी थतू ओतू त्यार बाद ध्यान परियाप्त छे के नहीं तिया आवनारा संदेशने बतावामा आवे छे त्यार बाद इसे अनुभूती सांभलवानों आ अनुभूती न थती होई तो तमारा सुधी जी मेसेज के जिब द्वनी पहुँचे छे द्वनी तरंगो के द्वनी तरंगो फक्त तमारा कान सुधी अथडाई छे तमारा मानसिक स्तर सुधी के द्वनी तरंगो तमने असर करता न थी संदेश जो दारणा मुझब होई तो अनुभूती थती ओई छे क्यार बाद वक्ता जो संदेश योग्य वेतो सांबलवानी क्रिया आगल वदी शाके से नहीं तो गेर समस थाशे सांबलवामा बूलो थाशे अवे जे प्रेक्षक द्वारा जे संदेश मोकलवा मावे से तेने बूलो ने निवारण में ही वाद करवामा वीचे अर्थ गटान अहीं कोईपन संदेश व्यावार मा सूचित अर्थ होवो जोईए संदेश नी असर कारक्ता माटे योग्य रिते समझान केलवी जोईए खणा बदा अधूरा संदेश आने कारने खोटा अर्थ गटानो थता होईशे मुल्यांकान संदेश आओ योग्य रिते कारिय करवा माटे नकी करवा मा आवता होईशे त्यार बाद से प्रतिसा बापवो बदा सांबलवानो एक लक्ष होईशे के प्रतिभावापवो संचार माथी इच्चित परिणाम तरफ लई जाएशे श्रवाननी निशरणी मा आंतिम पगलू छे जो पहलानी क्रिया योग्य रिते थएशे तोज आगलनी प्रक्रिया योग्य रिते थशे त्यार बाद से श्रवानना प्रकारो त्यमा सक्रिय स्रवान निश्क्रिय स्रवान, सुपर्फीशियल स्रवान, साहनु गुती पूरुन स्रवान, प्रोजेक्टिव स्रवान अन्ने सक्री स्रवान वगेरेनु अहीं समावेश थाई छे सांबलवामा उत्सुकता दर्शावामा गणा बधा प्रकारना तत्तुव भागिदार निभावता होईचे जेमके आ सांबलवाननु सोथी इच्छनिया स्वरूप से एक निश्क्रि स्रवान, आ प्रकारना स्रवानमा कोईपन प्रकारनु ग्रहान होतु नथी सामान्य रिते उदासिंतानु परिणाम होईशे साहानु भूती पूर्ण स्रवनमा सांबलनारने सक्षम होवानों संकेत आपवामा आवतो होईशे त्यारबाचे प्रोजेक्टिव स्रवान, प्रक्षे पन प्रक्षक ने व्यक्तिनी पोतानी प्रेर्णा आने द्रश्टीकोन आभारी सुचवता होईशे त्यारबाचे द्रश्य स्रावियक कारियक्रमनी निर्मान अवे कोईपन प्रकार्णों द्रश्यस राविय कार्यक्रमनु निर्मान आपने करूँ होई तो आपने तेना त्रण तब्बकाव माथी प्रसार थवु पड़तु होई छे जेमा प्री प्रोडक्शन, प्रोडक्शन अने पोस्ट प्रोडक्शन प्री प्रोडक्शन मा कोईपन प्रकार ना आपने ओडियो विजुल कार्यक्रम नुँ निर्मान करता पहला तेमा सोथी पहला कि बजेट नुँ विचार करवानों होई शे त्यार बाद स्क्रिप्ट लखवानी होई छे पछी आपने जे स्थलू पर शूटिंग के रेकोर्डिंग करवा मांगे छे ते स्थल में पसंदगी करवानी होई त्यार बाद प्रोडक्शन प्रोडक्शन दर्मियान केमेरा केवा प्रकाना उप्योग मलेवा माँ होई छे कोण तेमा प्रेशक रहे शे, कोण स्रोतावो रहे शे आबदू अहीं नक्की करवा मावतु ऊशे अने पोस्ट प्रोडक्षन पोस्ट प्रोड़क्शन त्या पाँ चि जे कई पाण शामघ्रिनू प्रोत्वादत सामघ्री छे त्यन्ने संपाधन करवां आवसे अन्य संपाधीत माहितीने विवित प्रकानी साउंड अन्य विजूल इफेक्ट आपीने लोखो समक्ष तेनने सारी रिते रजू करवां मा आवशे, तो आजे मीत्रों आपने आतलों अहीं जोयू, आगलना प्रक्रण मां आपने प्रत्यायनना अन्यपासानी विस्तार्थी चर्चा करेशू, धन्यवाद मीत्रों.